जर्मन वैज्ञानिक जॉर्ज ओहम ने सुचालक में से गुजरने वाले विद्युत प्रवाह आई का और उसके दोनों छोरों पर जो विभवांतर है डेल्टा वी में संबंध प्रस्तावित किया। Delta V is equal to I into R. अगर शब्दों में कहें तो परिपथ डेल्टा वी के दो बिंदुओं में जो विद्युत विभवांतर होता है, वह उन दो बिंदुओं के बीच के प्रवाह का और उन सारे विद्युत उपकरण जो उन दो बिंदुओं के बीच में स्थित होते हैं, उनके कुल प्रतिरोध के गुणनफल के समान होता है। इस संबंध को हम PHET simulation के द्वारा देख सकते हैं। जब हम स्लाइडर की मदद से कुछ मूल्यों को बदलते हैं, तब वोल्टेज, प्रवाह और प्रतिरोध के मूल्यों में किस प्रकार परिवर्तन आता है, इसका निरीक्षण करें। अगर प्रतिरोध को स्थिर रखा जाए तो विभवांतर बढ़ जाएगा, जिसके कारण प्रवाह में भी वृद्धि होगी। अगर हमने विभवांतर को स्थिर रखा तो उससे प्रतिरोध बढ़ेगा, जिसके कारण परिपथ में बहने वाला प्रवाह कम हो जाएगा। चूँकि विद्युत प्रवाह हमेशा प्रतिरोध के कारण प्रभावित होता है, विद्युत उपकरणों के परिपथ में जितने भी घटक है उनके प्रवाह पर परिणाम हो, इसलिए उनमें प्रतिरोधकों का प्रयोग किया जाता है। जैसे परिपथ के किसी शाखा में प्रतिरोध की मात्रा को घटाकर या बढ़ाकर उत्पादक उस शाखा के विद्युत प्रवाह को भी घटा या बढ़ा सकता है। रसोई घर में इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण जैसे विद्युत शक्ति पर चलने वाला मिक्सर इसी तत्व पर काम करते हैं। वे भार के विद्युत प्रवाह में फेरबदल करते हैं और ये बदलाव वे परिपथ में प्रतिरोधकों को बढ़ाकर या फिर घटाकर करते हैं। मिक्सर पर लगे कुछ बटनों को दबाकर हम उसके प्रवाह के तरीके में बदलाव कर सकते हैं, जिसके लिए हमें प्रतिरोध को कम करना होगा, जिससे मिक्सर में अधिक विद्युत प्रवाह जा सके।